जैसा कि मैंने आप सभी दोस्तों को कहा था कि मैंने आपको एनसीईआरटी बुक पढ़ानी है तो मैंने Class 6 के Science से प्रारंभ की है। तो Class 6 में मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ कि भोजन यह कहाँ कहाँ से आते हैं। इसमें मैं पूरा जो है कि आपको जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स होगा उसे ले लेके पढ़ाऊँगा। और कितने आदमी करते हैं कि जल्दी जल्दी पढ़ने में क्रियाकलाप छोड़ देते हैं, जो कि बहुत ही गलत है। क्रियाकलाप से आपको पता चलता है कि किसी भी चीज़ का अगर हमको प्रयोग करना है, उसे कैसे ढूंढना है, ये सारे चीज़ पता चलते हैं। तो हमको ये अवश्य ही जानना चाहिए। और जो डार्क वर्ड होता है उसको तो अवश्य ही पढ़ना चाहिए, जो बॉक्स में दिया रहता है उसे अवश्य ही पढ़ना चाहिए। मैं एक बार ऊपर से नीचे करके मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ जो क्रियाकलाप पहला में दिया हुआ है कि आप आसपास में पता कीजिए दिन भर क्या खाया है, दो में दिया हुआ है कि वो क्या चीज़ से प्राप्त किया गया है, यानी कि इंग्रेडिएंट्स क्या है उसके। और दूसरा जो है कि खाद्य सामग्री एवं उसके स्रोत के विषय में क्रियाकलाप दिया हुआ है तथा वो कहाँ से प्राप्त किया जाता है, किस माध्यम से प्राप्त किया जाता है। अन्य जो दिया गया है कि उसके पौधों के कौन कौन से भाग एवं जंतु के उत्पादन किस किस तरह से हम लोग उपयोग में लेते हैं तथा भोजन के रूप में पौधों का कि कौन कौन सा भाग हम लोग प्रयोग करते हैं और क्या हम अपने आसपास के पेड़ पौधे पत्ते आदि को किस तरह से खाते हैं या जर्मिनेटेड फूड को किस तरह से खाते हैं या जंतु से मिले पदार्थ को किस तरह से खाते हैं। क्रियाकलाप 6 में देखिए जंतु एवं उससे उनका भोजन क्या क्या है, ये सारा चीज़ दिया हुआ है। और यहाँ लास्ट में आपको सारांश दिए गए हैं और उसके बाद कुछ क्वेश्चन आंसर की दिए गए हैं जो कि मैं करवाऊंगा और सारे क्वेश्चन आंसर को साथ में करवाऊंगा, है ना। यहाँ लास्ट में प्रस्तावित परियोजना दिए गए हैं, ये सारे बच्चे के क्रिएटिविटी एक्टिविटीज़ को बढ़ाने के लिए दिए जाते हैं। तो ये सारे टॉपिक्स हैं जो कि मैं आपको अभी पढ़ाने जा रहा हूँ, जो कि बहुत ही सारांश में मैं पढ़ाऊँगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट तरीके से पढ़ाऊँगा, जो कि बहुत ही कम समय का क्लास होगा, एक घंटे नहीं टाइम देने हैं, थोड़ा से बीस, पंद्रह से बीस मिनट का क्लास हो सकते हैं या दस मिनट में भी मैं ख़त्म करने की कोशिश करूँगा, ताकि आप इसे अच्छे से देखो। और जो मैं पढ़ा रहा हूँ कोशिश करना उसका नोट्स बनाते चलना, नोट्स बनाओगे तो बाद में, और नोट्स कोई भारी भरखम नोट्स मत बनाना, यानी सारे को अच्छे से सुनना, उसमें जो पॉइंट्स लग रहा है कि नोट करने लायक है, और छोटे-छोटे नोट्स बनाना। यानी कि मान के चलो अब टोटल बुक्स हैं इसमें लगभग बीस पच्चीस बुक्स तो हो ही जाएंगे सारे, अगर लेंगे तो 6 टू 10 में बीस बुक्स तो कम से कम होंगे। सारे के लिए अगर बुक बनाएंगे तो बहुत सारा बड़ा नोट्स हो जाएगा, तो हमको वैसे वैसे नोट्स के वर्ड बनाने हैं, वर्ड्स को लेना है, जो कि आराम से हम लोग क्या करें, उसे या रिमेंबर कर ले, है ना। तो पहला जो पॉइंट है कि भोजन कहाँ से आते हैं। तो नॉर्मली हम लोग देखते हैं कि भोजन जो है कि प्राप्त किया जाता है या तो पेड़ पौधे के माध्यम से या फिर जीव जंतु से, या फिर नेचुरल रिसोर्स जो होता है, जैसे कि समुद्र, समुद्री जीव से तो जंतु हो गया, लेकिन समुद्री पानी से भी तो हम लोग नमक निकालते हैं, वो तो ना ही जंतु से प्राप्त किया जाता है ना ही पेड़ पौधे से, वो प्राकृतिक रिसोर्स है, जैसे काला नमक हो गया, ये सब सारे चीज़ हम लोग नमक हो गया, ये सारे चीज़ जो है कि आपको प्राकृतिक रिसोर्स से मिलते हैं, जैसे समुद्र से मिलते हैं। तो तो पेड़ पौधे जो मिलते हैं उसे पादप पदार्थ कहा जाता है, और जो जंतु आदि से मिलते हैं वो जंतु निर्मित, जंतु प्राप्त करने वाले पदार्थ कहा जाते हैं। तो इसमें जो दिया गया है कि सबसे पहले देखिए विभिन्न खाद्य पदार्थ का प्रयोग हम लोग कैसे कैसे करते हैं। तो जैसे कि आज मान के चलिए हम लोग दोस्तों से मिलते हैं तो सब अलग अलग तरह के खाना खाते हैं, तो हमको डिस्कस तो अब हम लोग तो जानते ही हैं कि किस तरह से भोजन खाया खा करते हैं, सब सब जानते हैं। तो इसमें जो दिया गया है कि हम सारे भोजन को किस तरह से बनाते हैं, तो उसमें क्या क्या मिलाते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आप सब्जी बना रहे हैं तो उसमें कच्चा सब्जी लेंगे, नमक मसाला तेल आदि मिला के बनाएँगे, तो ये सारा चीज़ तो अलग अलग तरह से प्राप्त किए हैं हम लोग। Class कच्चा सब्जी पादप उत्पादक है, और जो है कि नमक बताए ही आपको, मसाला भी पादप उत्पादक, तेल भी आपको सरसों या फिर रिफाइन सोयाबीन से प्राप्त होते हुए होंगे, या आप चिकन या मांस मछली बनाए होंगे तो जीव जंतु से प्राप्त हुआ होगा। तो इसमें जो मेन टॉपिक है पढ़ने लायक वो है खाद्य पदार्थ के स्रोत। तो हम लोग देखते हैं कि आपको पता है कि ये पादप स्रोत होते हैं, कुछ जंतु स्रोत होते हैं, वहाँ से प्राप्त किया जाता है, और इसको जो है कि किस किस तरह से हम लोग प्रयोग करते हैं वो तो जानते ही आप। और दूसरा दिया गया है कि इडली, इडली कैसे बनाया जाता है। तो इडली बनाने के लिए चावल, उड़द का दाल, नमक, जल चाहिए, ये सारा पौधों से प्राप्त किया जाता है। चिकन जो है कि चिकन मसाला आदि सब चाहिए हम लोगों को। और इसमें जो नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि जो घी हो गया, पनीर हो गया, दही हो गया, ये सब भी जंतु से हम लोग प्राप्त करते हैं डायरेक्टली। पहले दूध होता है, उसके बाद सारा चीज़। अब मेन जो पॉइंट इसमें पढ़ने लायक है वो है पौधों के विभिन्न प्रकार के विभिन्न भाग को हम लोग विभिन्न तरीके से प्रयोग करते हैं। जैसे कि पौधा का ऐसा कोई भाग नहीं है जो हम लोग नहीं उपयोग करते हैं। फल भी हम लोग खाते हैं, फूल भी खाते हैं, पत्तियाँ भी खाते हैं। अरे आपने सोच रहा होगा कि फूल कैसे खाते हैं, पत्ता कैसे खाते हैं। जी पत्ता फूल सब हम लोग खाते हैं, डंडा डंडी सब ऑल टू ऑल तना उना सब खा लेते हैं, जड़ भी खा लेते हैं। तो इससे बहुत सारे क्वेश्चन भी बनते हैं, आपसे पूछ लेते हैं जड़ मतलब कि आलू बताइए कौन सा भाग है पौधा का, तो तना है या फिर जड़ है, सब जानते हैं, तना है। तो जैसे गाजर हो गया, जड़ है, तो इस तरह से बहुत सारे भागों को हम लोग अलग अलग तरह से खाते हैं। जैसे फल में हम लोग जैसे कि आपका टमाटर हो गया, सेब हो गया, ये सब फल हो गया, फूल में फूल गोभी हो गया, ये सब। और जो पत्ता में हम लोग पालक साग आदि साग वाग जितना भी खाते हैं उसमें तो हम लोग प्राय जो है कि पत्तों को खाते हैं ना, पत्ता गोभी, ये सब सब जो है कि आराम से आप तो जान सकते हो। तना तो एक कोई ऐसा प्लांट का नाम बताइए जो कि जी हाँ उसमें मात्र एक ही होता है आपका, मात्र और मात्र होता है। हाँ ऐसे साग का भी हम लोग तना खाते हैं, लेकिन और जो है कि सिर्फ शुगर केन केन जो है कि आपका गन्ना, उसका हम लोग तना का उपयोग करते हैं। इस तरह से पौधा, पेड़ पौधे का सारा भाग हम लोग खाते हैं, है ना। वो डिफरेंट डिफरेंट पौधा हो सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि एक ही पौधा का हम लोग सब पार्ट खा लें, है ना। तो पौधा का सब भाग हम लोग खाते हैं। तो दूसरा जो पॉइंट है यहाँ, पौधे भोजन का रूप में पौधे के भाग, तो आपको पता चल ही गया। बैगन जो है कि बैगन का भरता हम लोग बैगन बनाते हैं, जो कि फल होता है पौधा का, है ना। मूंगफली आदि बीज होता है, बीज भी हम लोग खाते हैं ना। और बीज को अगर जर्मिनेटेड करके हम लोग खाना चाहते हैं तो उसको बॉयल कर देते हैं पहले, भाप सॉरी मतलब कि पानी में भिंगा भिंगो लेते हैं, उसके बाद कुछ दिन बाद कपड़ों में लपेट के रख देते हैं, कुछ दिन बाद उसमें बीज आ जाता है ना। नीचे में देखिए दिया हुआ है। जंतु से हम लोग को शहद मिलता है, पता ही है आप लोगों को, मोमबत्ती होती है उसमें मोम भी मिलता है। और जो है कि जंतु क्या खाते हैं, अब ये क्वेश्चन आया, जंतु तो आपको पता ही है कि घास खाते हैं। कुछ जंतु जो है कि ऐसे खाना के आधार पे तो तीन तरह से बांट दिया गया है, शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी। शाकाहारी को इंग्लिश में बोलते हैं हर्बीवोरस, हम मांसाहारी को बोलते हैं कार्निवोरस, और जो है दो दोनों खाते हैं ओमनीवोरस। और और भी दो तीन टाइप हैं, स्कैवेंजर्स होते हैं और फिर पैरासाइट्स होते हैं। स्कैवेंजर्स को गया जो मृत जीवी है, जो मरे हुए जीवन जीवों को खाते हैं, जैसे कि आपका गीद गीद उद हो गया है ना। और पैरासाइट्स छोटे छोटे परजीवी सब जो होते हैं के वो सब जो है कि आपका मतलब कि जीव जंतु से, यानी मच्छर हो गया, मच्छर हम लोग के खून को पी के जीवित रहते हैं, इस तरह के पैरासाइट कहा जाता है। तो ये सारे जीव जंतु जो है कि आपको मतलब कि खाना के आधार पे है। तो जंतु तो आपको पता है कि मांस भी खाते हैं, जैसे बकरी हो गया, कुत्ता हो गया, भैंस हो गया, ये सारे जो है जानते ही हैं। कुत्ता मांस मछली सर्वाहारी है, कुछ भी खा लेता है। बिल्ली जो है आपका दूध पीती है, मांस भी खाती है। भैंस तो आपका शाकाहारी है। इस तरह से अलग अलग तरह के जीव जंतु अलग अलग तरह के भोजन खाते हैं। यहाँ पे दिया हुआ भी है शाकाहारी जंतु, मांसाहारी जंतु, सर्वाहारी जंतु, है ना। ये सब नॉर्मल क्वेश्चन है, आप जानते ही होंगे, लेकिन मैं शुरू से पढ़ा रहा हूँ ताकि आपका रिवीजन भी हो जाए। छोटे छोटे जितने भी चिड़िया हैं, बर्ड है, सबको खाना पड़ता है पोषण के लिए। अगर वो नहीं खाएंगे तो उसे पावर कैसे मिलेगा, है ना। तो उसे खाना पड़ता है ताकि शरीर को जो है कि एनर्जी मिल सके और अपने सारे कामों को आराम से कर सके। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है दोस्त, इसमें आपने संगठक संघटक यानी कोई भी पदार्थ होता है तो उसका एक संगठक होता है, उसमें उपस्थित तत्व होता है। खाद्य हम लोग क्या क्या खाते हैं, मकरंद, अंकुरित बीज, है ना। अंकुरित बीज जान ही रहे हैं, जर्मिनेटेड फूड हो गया, जर्मिनेटेड सीड हो गया, जो जो कि हम भाप करके मतलब सबसे पहले उसको पानी में भिगो देते हैं, कुछ दिन के बाद उसमें पौधा छोटा छोटा बेबी प्लांट निकल जाता है। शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी आप जान ही गए। उसके बाद दिया हुआ है, भारत में विभिन्न प्रदेशों में खाए जाने वाला भोजन बहुत अधिक विविधता है। आपको पता है कि भारत के अलग अलग तरह के जलवायु हैं तो वहाँ पे अलग अलग तरह के फसलें उगते हैं, तो जो आसानी से वहाँ उपजते हैं तो वहाँ का लोग आसानी से उसे ही खाना पसंद करते हैं, और जो आसानी से उपजेंगे तो उसे आसानी से मिल जाएंगे, कम खर्च में मिल जाएंगे, तो वो उसकी आदत बन जाती है। तो इस कारण से हर जगह का विविधता तो पाई ही जाती है, स्वाभाविक ही है। हमारे भोजन में मुख्य स्रोत तो पेड़ पौधा और जंतु ही है, ये तो सब जानते हैं। जो जंतु केवल पादप खाते हैं उसे शाकाहारी कहते हैं, जो जंतु जंतुओं को खाते हैं उसे जो है कि मांसाहारी कहते हैं, जो जंतु पादप एवं दूसरे प्राणियों को खाते हैं उसे सर्वाहारी कहते हैं। आप देखिए क्वेश्चन आ गया, देखते हैं कि आप लोग कितने जवाब देते हैं। क्या सभी जीवों को एक ही किस्म का भोजन प्राप्त होता है? ये सब आपको टास्क के रूप में मैं दे रहा हूँ, आपको बैठ के बनाना है, देखना है। मैं कल जो है कि मतलब कि नेक्स्ट क्लास में मैं इसका डिस्कस करूँगा, है ना, तो इसको आपको देखना है। तो यहाँ पे दिया हुआ है, क्या सभी जीव जंतु एक ही किस्म के भोजन करते हैं, आपको पता करना है। पांच पौधों के नाम बताइए तथा लिखिए, या बताइए या लिखिए, जो कि वो खाद्य पदार्थों का उपयोग अलग अलग तरह से हम लोग करते हैं। उसके बाद दिया नीचे का कॉलम में मिलान करना है, बिल्कुल कर लीजिएगा आप लोग। और जो नीचे में दिया हुआ है फिल इन द ब्लैंक्स, इसको भरना है। ये सारा क्वेश्चन मैं नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगा, और जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित हो सकती है, और आपको पता भी चलेगा कि ये बहुत ही बेसिक चीज़ है जो कि कितना आदमी को परिचित नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स इसको आराम से आप कवर अप करो, और ये सारे क्वेश्चन को मैं कल कवर अप करूँगा और बताऊँगा, है ना। और नीचे में भी कुछ क्वेश्चंस है, ये सारे जो है कि मैं कल कवर अप करूँगा, है ना, मतलब नेक्स्ट क्लास में करूँगा और बताऊँगा सारे के आंसर क्या होते हैं। आप भी बना सकते हो, बहुत ईजी है। अगर आप क्लास को अच्छे से सुने होंगे तो आराम से बना पाओगे। Okay friends, thank you so much. आप इस चैनल को अच्छे से सब्सक्राइब करो और लाइक करो और जो है कि शेयर करो, ताकि आपको बहुत तरह तरह के वीडियोस आराम से प्रोवाइड हो सके। Thank you.